जिन्देगी बहुत हासिन है, कभी हसाती है तो कभी रुलाती है, लेकिन जो जिन्देगी की भीड में खुस रहते हैं, जिन्देगी उसी के आगे सिर चुकाते हैं। उम्रो ठाका नहीं सकती, ठोकर गिरा नहीं सकती, अगर जीधो जीतने की, तो हार भी हारा नहीं सकती, जो आपनी जीन्दिगी में कुछ पाना चाते हैं, वो शमंदर में भी पत्तोर की पुल बना लेते हैं। विश्वास ओसोकती है, जिससे उजली हुई दुनिया में प्रकास लाया जा सकता है। रहा संगर्षो की जो चलता है, वो ही संसार को बदलता है। जिसने रातों से जंग जीती है, सुमहा सुरज बनकर वो ही चमकाता है। जीत और हार आपकी सोच पर निर्भर करती है, मान लो तो हार होगी और ठान लो तो जीत होगी। खुद को इतना कमजुर मत होने दो कि तुम्हे किसी की एहसास की जुरुरत हो। जब भी पढ़ाई करने बैटे, एह सुचे कि आखरी बार पढ़ रहा हूँ। कल मेरे एकजाम है, एकिनन इस सुच के साथ की गई तयारी एक आलक लेवल की होगी और आप बड़े से बड़े एकजाम आसाने से पास कर लेंगे। जिन्देगी खिलती भी है उसी के साथ जो खिलारी बेहतरिन होता है। दर्थ सबके एक है, मगर हसले सबके अलक अलक है। कोई होतास होकर बिखर जाता है, तो कोई संघर्स करके निखर जाता है। सुचो मत, सुरुवात करो, बादा मत करो, सावित करो, बाताओ मत, करके दिखाो। बिकल्प मिलेंगे बहुत मार्क भटकाने के लिए, मगर संकल्प एक ही काफी है, मंजिल तक पहुँचने के लिए। शमय इनसान को शफल नहीं बनाता, शमय का सही इस्तेमल इनसान को शफल बनाता है। शमय शाय हमारी जीवन में बिना किसी की बजा से नहीं आती है। उनका आना एक इसारा है कि हमें अपने जीवन में कुछ बदलाना है। आज मुश्किल है कल थोड़ा बहतर होगा बस उमित मत छोड़ना भविश्च जुरूर बहतरिन होगा आगर आप बहुत मुसिवत से गुजर रहे हैं तो एक बात हमेशा यात रखना सितारे कभी भी अंधेर के बिना नहीं चमकाते हैं सब्र इनसान के पास एक ऐसे चीज है जिसके जरिये वो कुछ भी हासिल कर सकते हैं अपनी काबिलियत को इतना काबिल बनाओ कि लोगों का अपनी आउकात अपने आप नजर आने लगे बादे से आपने मुकरेंगे नहीं जब ठान ली है मंजिल को पाने की तो उसे पाने से पहले रोकेंगे नहीं पहचान ऐसी बना कर छोड़ेंगे कि मत भी आने से पहले पूछेंगे मेयाई कामिंग सेर भीड में सोर माचाने वाले भीड में ही रह जाते है शौफल तो ओ होते है जो खामोसी से महनत कर जाते है जिन्देगी में जिसने शौमोई को माल लिया उसने आपने आपको जाल लिया जब महनत और आत्म विश्वास निरंतर आदत बन जाता है तब शौफलता का आना निश्चित तै हो जाता है जिन्देगी जब कठिन स्वमोई में नाच नाचाती है तो ऐसे स्वमोई में धोर्यों का सहारा लेना उचित रहता है जब महनत नहीं करोगे तो कुछ कामाओ के कैसे जब मौरेगे ही नहीं तो सर्क जाओ के कैसे जिन्देगी में उस लेविल तक पहुँचो जहां लोग तुमारे कद्र करें और तुम्हे खोने से डरें जब आप आलस करते हो तो सब कुछ मुस्किल लगता है लेकिन जब आप महनत करते हो तो सब कुछ आसाल लगता है जाए हेंद